जैसे उनको वीजा हमारा भारतिया उचायोग जो हमारा हाई कमिशन आफ इंडिया है जो इस्लामबाद में है जब पूरा प्रोसेस हो जाने के बाद उनको पासपोर्ट पर वीजा लगा कर दे देता है और वो तीस दिन का लगता है तो उसमें लिमिट होती है वैं इतरे दिन करनी पड़ती है कि मैं अराइवाली ये वीजा लेका रिपोर्टिक होने के बाद फिर वो अपने उस एरिया में जहांगा उसको वीजा मिला है वहां पर रहता है जा सकता है और अपनी कानुनी जो कारवाई है पूरी कर सकता है अगर उसको लगता है कि मुझे आभी और बागतिय नागरिक भी हूँ और उसका वकील भी हूँ खोट में मेंक्सी म zdrowut सर्थ में ग्यикाbn दा जाता है तो उसकी जमिदर क्यों मने जाती है कि इस हुआ पहरत में यह जिमेदार वक्ति इसका है और इसकी मिजा दिया दा तो अब फारत का नागरिक हो तो जो मेरी जरुत के मुताबिक होगा मैं उसको उतना एक्सेंट करूँगा सर गुलाम हैदर को किन किन जगाओं पर किन किन शेहरों या स्टेट्स में जाने के लिए इजाज़त मिल सकती है जरुत मिलता उसको ज़िस का है इसा होता है कि भारत और इंडिया के बीच में के वल यह फड़ा है इनके बीच में ये प्रिशानी है, कि जो भी पाकिस्तानी वक्ती भारत में आएगा, वो जिस सहर का विज़ा लेगा, उस सहर में ही वो रह सकता है, उसके अलावा, अगर वो दूसरे सहर में जाता है, तो उसका पाकादा अलग से परमिसन लेनी पड़ेगी, उसको विज़ा अब रहा तब जाएगा, लेकिन जो दूसरी कंट्री है, पाकिस्तान के अलावा जो दूसरी कंट्री है, यूरोपियन कंट्री है, तो उनको सिर्फ इंडिया का विज़ा मिलता है, वो इंडिया में कहीं भी जा सकते हैं बेरुक्तों, और उनकी कोई पुलिस रिपोर्टिं ये चीज़ है, तो ये दोनों के पीछ लफ़णा है, ये तीन-चार जहें का जहां-जहां जोड़त है, जहां गोतम गुद्नगर के चल रहे हूं, आमने वहा का वीज़ा है, उसका दिल्ली का है, पानीपत का है, फरिदावाद का है, तो जहां-जहां सिर्फ जो लिगल रि कि गुला मेदर की खौहश है, कि एपी सिंग बिमार है, तो मैं चाहूंगा, कि जब आप जाओं तो सबसे पहले मैं उसकी खरीयत द्राफ्त करने के लिए पी सिंग के घर जाओ, ये खरीयत प्लाइब जाएगा, वह जाकर वहाँ ठाने में खड़ा हो जाएगा, ये मुझे खरीयत के लिए, जाओं तो फट्राफ्त ये खरीयत और बिकारफ्त तो जब कोड की सुनवाई पूरी होने वारी होगी तो मैं कहा दूँगा जब करने के आपके सामने कल को यह लगा देजी मेरता हाथ उठा दिया मार दिया मैंने का आपके सामने आपके सामने कोड में करा दूँगा अचा सर दूसरी बात यह थी कि आपको मैं कहा रहा है कि जैसे गुला मैंदर की जरूरा तीन जगा पर है एक दिली में मुम्किना तौर पर बाकी हर्याना और यूपी में जरुआते इसके लावा कहीं और जाने की जरूत नहीं कुछ काम तो है नहीं कोई केस में जोड़ पड़ती है जैसे खुदा नखासता अगर हम नहीं चीतते हैं वैसा तो मुम्क मलिक जिंदीगी नहीं है लेकिन एक परसंट अगर मालिया कोई ओर ऐसा है जो हमें हाई कोड में लेके जाना है तो फिर उस हालात में हमें लग्वाव को विज़ा लेना पढ़ेगा दिलि का विज़ा लेना पढ़ेगा चंधिगड़ का विजर लेना पढ़ेगा तो जहा हाई कोड है गर उसकी जरूत के मताबिक जो वो हाँ हाँ अच्छा सर्व कोड़ा सांगे बड़े दो तीन जो यहां आने के बाद उसको कोई टेंसम नहीं है वह मैं बठाऊ उस सारी चीज अपना आप कर दूआ कुछ नहीं उसको सिर्फ साइन करने और साइन भी निकर सकता तो उसको अमुठा पहड़ पहड़ कर लगवा द सिख लिया क्या पता वो पहले से सिखी वे आई हो यह भी तो सकता है लेकिन अपर अपर आप यह कह रहा हूं कि हो सकता है पहले से सिखी वे आई हो कई भासा होगा ग्यानाओं से सर जो जो ज़ादा इजाफी जो एक्टिव होता न बहुत जादा तो कहता है यह पेट से सीख के आई है तो सीमा कभी यह लगता है कि वह सारे जो इसके करम है न वो पेट से सीख के आई है दिनिया में उसने बाद में कर्दम रखा था कि मैं यह कह रहा हूं अगले हपते जी सर ah कि तो द हमार के रोएगी वह यह हत्ता जो आने वाड़ा है यह हत्ता उसके लिए इतना कानोनी खतरनाक अप्ता है कि वह जितनी वह फुदख रही है ना जितनी वह चनल पर फुदख रही है गालिया दे रही है हमारे भारत के लोगों को गालिया दे रही है, भारत के वकीलों के बारे में गलत बोल रही है, मेरे बारे में गलत बोल रही है, और वो सचेनी भी गलत बोल रहा है, यह जो आने वाला जो हपता है, जो आने वाला हपता है, कानूनी रूप से उनके लिए इतना खतरनाक साबित होगा कि वो जितनी ही हसी है ना और जितनी ही मिमिक्री है वो सारों का जूस निकाल के दुनिया के सामवे रख दूँगा अगले अप्ति इस मुतलिक मैं सवाल करता आप से मैं कहता हूं कि इस बात को जारी रखते हुआ मेरे सवाल ले लें कि यौरे अगलबू कुटियल मैं लिसे मंतलिक अपने को समझता हूं कि में अपने आपको भारतिया समस्ता मैं मुसल faisait मुसल्मान बाद ने मुसल्मान बाद में हूं सबसे इसे आगा दिजी हूं सबसे पहले मैं भारतिया हूं गुलाम हैदर ने भारतियों को पुका रहा है, भारत की माँ को पुका रहा है, भारत की बेटियों को पुका रहा है, भारत की सरकार को पुका रहा है, माननी है अमिज साधी को पुकारा है माननी है योगी जी को पुकारा है और भारत के परसासन को पुकारा है भारत की न्याए ववस्ता को पुकारा है वकीलों को पुकारा है और भारती अदालतों से उसने गुहार लगाई है तो मैं एक भारतिय होने के नाते, ना मैं हिंदू हूँ, ना मैं मुसल्मान हूँ, ना मैं सिक्कू, ना मैं इसाई हूँ मैं सबसे पहले एक भारतिय होने के नाते कुला मैंतर की, जिसको उसने पुकारा है मेरे पिता जी कहते थे और हम भारतियों का ये वसूल है कि हम कोई भी महमान आ जाता है हम उसको अतिती देवो भवे का अतिती देवो भवे यानि के महमान देवता तुल्य मानते